आप सभी ने इडलियाँ तो बहुत खाई होंगी, लेकिन आज मैं कुछ अलग तरीके से इडली बनाने जा रही हूँ, जिससे कुछ अलग होगी तो आपको खाने में भी काफ़ी मज़ा आएगा। तो इस तरीके से अगर आप इडली बनाएंगे तो बच्चे तो उंगलियाँ चाट चाट के खाएंगे और बार बार मांगेंगे और बड़ों को भी काफ़ी पसंद आने वाली है। मेहमान आ जाएं तो उनको भी काफ़ी पसंद आएगी। तो इसके संग हम इस चटनी को बनाएंगे जिससे आप इस इडली को खाएंगे तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो उससे पहले अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन क्लिक करना ना भूलिएगा। तो चलिए फटाफट से ये बढ़िया सी चटनी बना लेते हैं इडली के संग, जिससे ये इडली के संग चटनी काफ़ी टेस्टी लगने वाली है। तो यहाँ सबसे पहले हम रख लेंगे पैन। पैन में हमने तेल गरम होने रख दिया था। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक वाली राई। राई को थोड़ा सा कड़का लेंगे। फिर इसमें मैं डालूँगी तिली सफ़ेद वाली और ये चने की दाल है और इसको हम डाल देंगे और इसको अच्छे से चलाएंगे और गैस की फ्लेम को कम रख के इन दोनों को अच्छे से चला के भूनेंगे। जब ये थोड़ा सा भुन जाएगी तब इसके बाद इनमें हम कुछ मसाले डालेंगे, ऐड करेंगे इसमें। तो यहाँ पे देखिए इसमें ये तिली और हमारी चने की दाल थोड़ी सी भुन चुकी है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच हल्दी पाउडर। तो यहाँ पहले हम हल्दी पाउडर डाल देंगे, फिर इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों मैंने सोचा इडली तो वही इडली खा खा के बोर हो गए हैं, तो कुछ नया बनाया जाए, कुछ अच्छी तरीके से बनाया जाए। तो यहाँ पे इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे सूजी। तो सूजी को डाल देंगे हम इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं इतनी सी ही सूजी डाल रही हूँ इसमें और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। मैं रेनू आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो यहाँ पे ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे अब। तो ये देखिए मिलके रेडी हो चुका है। चलिए एक इसका घोल बना के रेडी कर लेते हैं। एक बोल ले लिया है हमने, जो हमने रेडी किया था सूजी का, उसको बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। फिर इसके बाद हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, फिर दही डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले बढ़िया तरीके से। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसको बैटर के रूप में रेडी कर लेंगे।
तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही इसको हम रेडी करेंगे, एकदम से पानी नहीं डालेंगे। तो यहाँ पे इसको धीरे धीरे हम पानी डाल के रेडी कर रहे हैं। तो ये देखिए बैटर हमारा रेडी है। इसको ढक के हम रख देंगे पंद्रह बीस मिनट के लिए रेस्ट पे, फिर उसके बाद बनाएंगे। तो यहाँ पे पंद्रह बीस मिनट हो चुके हैं, बैटर हमारा अच्छे से रेडी हो चुका है। तो ये देखिए थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। तो इसमें थोड़ा सा हम पानी ऐड करके इसको बढ़िया सा मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको बैटर को थोड़ा पतला कर लेते हैं। ज़्यादा पतला नहीं, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं करना है हमें पतला। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। अब यहाँ पे हम इसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। जितने हमें इडली चढ़ानी है उतनी ही हम बैटर को ट्रांसफ़र करेंगे। तो इडली हमें इसमें इतनी ही चढ़ानी है, तो बैटर भी हम उतना ही लेंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे खाना सोडा, और आधी से भी आधी चम्मच डाला है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसको। अब ये यहाँ पे हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं इसको। तो यहाँ पे देखिए बैटर अच्छे से सोडे में, खाने सोडे में मिक्स हो गया है। अब इडली का सांचा ले लिया है हमने, इसमें तेल को ग्रीस कर लेंगे हम। इससे क्या होता है, इडली के सांचे में तेल को ग्रीस करने से इडली हमारी चिपकती नहीं है। अब इसमें हम ट्रांसफ़र कर लेंगे इडली के सांचों में। इस तरीके से अगर आप इडली बनाएंगे तो काफ़ी टेस्टी लगने वाली है ये इडली। तो यहाँ पे हम दोनों में इस तरीके से लगा के रेडी कर लेंगे। यहाँ मैंने गैस पे इडली के सांचे को पहले ही रख दिया था, पानी इसमें रख ही दिया था मैंने थोड़ा सा। अब इसको रख देते हैं और इडली को पकने देते हैं। जब तक ये हमारी इडली बन रही हैं तब तक हम बढ़िया सी इडली के संग चटनी बना लेते हैं, जिससे हमारी चटनी बनेगी। इससे इडली काफ़ी टेस्टी बनने वाली है। तो एक मिक्सर ग्राइंडर ले लेंगे, इसमें हम डाल देंगे कच्ची कैरी। बहुत ही टेस्टी लगती है चटनी, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा आप सभी। और यहाँ पे मैंने पाँच छः गार्लिक ले लिए हैं जो मैंने छील लिए थे, और यहाँ दो अनियन ले ली हैं। और फिर इसमें हम डालेंगे हरा धनिया कटा हुआ। हरा धनिया काटने के बाद इसमें हम डालेंगे एक लाल मिर्ची, सॉरी हरी मिर्ची। और फिर इसमें हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक डालने के बाद इसमें थोड़ा सा हम जीरा डाल देंगे। फिर इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे पानी। फिर इसमें डालेंगे दही।
अब इसको हम कर लेंगे ग्राइंड। काफ़ी टेस्टी हमारी चटनी बनके रेडी होगी इडलियों के संग। तो यहाँ पे देखिए ये ग्राइंड हो चुकी है, कितनी बढ़िया हमारी चटनी बनके रेडी हुई है। अब ये हम एक कटोरी में इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। बढ़िया सी चटनी बनके रेडी हुई है हमारी। इडली के संग इसको हम खाएंगे तो काफ़ी बढ़िया लगने वाली है ये चटनी हमारी। तो ये चटनी तो बनके रेडी हो चुकी है हमारी फटाफट से। अब चलिए वहाँ पे हम चलते हैं, इडली हमारी बनके रेडी हुई है कि नहीं, चलिए चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इडली भी हमारी बनके रेडी हो चुकी हैं, तो इसको हम चेक करके देखते हैं। तो ये देखिए इडली भी बनके रेडी हो गई हैं। अब इनको हम निकाल लेते हैं और ठंडी कर लेते हैं, फिर इनको हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा ठंडा कर लें हम इडली को। तो ये देखिए ठंडी हो चुकी हैं, तो कितनी आसानी से ये इडली हमारी निकल के रेडी हो गई हैं। बढ़िया हमारी गर्मा गर्म इडली बन के रेडी हो गई हैं। तो देखिए खाने के लिए ये रेडी हैं, काफ़ी टेस्टी हमारी इडली बन के रेडी हुई हैं। एक बार आप भी अपने घर पे बनाइए, बच्चों को काफ़ी पसंद आएगी ये रेसिपी। मेहमान आ जाएं आपके घर पे तो उनको भी इस तरीके से बना के खिला सकते हैं। दोस्तों अगर आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आप सभी कि आप सभी को मेरा ये वीडियो कैसा लगा है इडली का। और इसके संग जो मैंने चटनी बनाई है उसको भी बना के खाइएगा, काफ़ी टेस्टी लगेगी आप सभी को। तो ये देखिए बनके रेडी हो चुकी है हमारी। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना आप सभी। धन्यवाद। आप सभी से मैं फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। तो ये देखिए कितनी हमारी सॉफ्ट इडली बनके रेडी हुई है। इसको आप इस चटनी के साथ इंजॉय कीजिए। बाय बाय, फिर मिलती हूँ आप सभी से मैं नेक्स्ट वीडियो में।